नमस्कार दोस्तों, Jaggu Tech में आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है। और आज का हमारा टॉपिक है कि अगर कोई फ्रॉड कॉल बैंक की तरफ से आती है तो प्लीज़ दोस्तों आप सजग हो जाइए, क्योंकि बैंक एक तो लैंडलाइन से कॉल करता है और बैंक अगर कोई भी आपसे क्वेरी करेगा तो आपके सीक्रेट चीज़ों को, पर्सनल चीज़ों को, आपके बैंक की डिटेल को नहीं पूछेगा और वो सिर्फ सीधे-सीधे ये कहेगा कि आप अपने ब्रांच में आइए और ये डिटेल दीजिए और आपका बैंक का अकाउंट एक्टिव हो जाएगा। जैसे मैं फॉर एग्जांपल आपको समझाता हूँ कि क्या प्रॉब्लम हो रही है, कैसे बैंक के की डिटेल को हैक किया जा रहा है, पैसा अकाउंट से निकाल लिया जा रहा है। ये मेरा फर्स्ट टॉपिक है। सेकंड हमारा टॉपिक है कि Gmail बहुत सारे लोग यूज करते ही होंगे, उनके लिए है कि Gmail अकाउंट भी कैसे हैक किया जा रहा है। दोनों चीज़ों पर हम डिस्कस करेंगे। आपके सामने Jaggu Tech दिख रहा है, रेड बटन पे क्लिक करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके बाद आपके सामने एक बेल का आइकन आएगा, आप बेल के आइकन पे भी क्लिक कर दीजिए, जैसा मैं करके दिखा रहा हूँ। बेल के आइकन पे भी मैंने क्लिक कर दिया, जिससे आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों हम चलते हैं, आपको बताते हैं कि आपके अकाउंट बैंक का कैसे हैक हो रहा है उसके बारे में। दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि कॉल कैसे आती है और कैसे क्वेरी करके आपकी डिटेल मांगी जाती है और लोग बिना सोचे समझे अपनी डिटेल शेयर कर देते हैं, जिससे उनके अकाउंट से पैसा डिडक्ट हो जाता है। दोस्तों आपके पास कॉल आई, कॉल के थ्रू कहा गया कि आपका जो है, कहा गया कि कि आपका जो है अकाउंट ब्लॉक हो रहा है या आपका अकाउंट आधार कार्ड से लिंक नहीं है या आपका पैन कार्ड आपके बैंक से लिंक नहीं है, तो इसका डर वो दिखा करके आपसे डिटेल मांगेंगे और आप हड़बड़ी में क्या करते हैं, अपनी पूरी डिटेल शेयर कर देते हैं उनके साथ। डिटेल में वो क्या-क्या मांगते हैं, आपका अगर आपका डेबिट कार्ड है या आपका क्रेडिट कार्ड है, जो लोग क्रेडिट कार्ड यूज करते हैं, क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड सेम चीज़ें मांगते हैं। वो आपके कार्ड का नंबर मांगेंगे, उसका एक्सपायरी डेट मांगेंगे, उसका आपका सीवीवी नंबर मांगेंगे, आपका किस मंथ में एक्सपायर हो रहा है कार्ड, उसकी डिटेल मांगेंगे, जिसके थ्रू वो अपनी डिटेल वहाँ पे नोट करते हैं। इसके बाद आपके नंबर पे एक ओटीपी सेंड कर देंगे। ओटीपी भी हड़बड़ी में आदमी बता ही देता है, जिसके थ्रू आपके अकाउंट से पैसा डिडक्ट हो जाता है। अगर ऐसी कोई भी कॉल आए तो आप कह दीजिए कि हम बैंक से संपर्क करेंगे, बैंक में जा कर के सारी चीज़ों को अपडेट कराएंगे। बट उनका नंबर जो है आप ज़रूर ले लीजिए। उनका नंबर जा कर के उस बैंक में जाने के बाद आप ज़रूर मैनेजर से या वहाँ के जो एम्प्लॉई हों उनसे ज़रूर बोलिए कि हमें इस नंबर से कॉल आई थी जिसमें कहा गया था कि हमारा आधार कार्ड लिंक नहीं है या पैन कार्ड लिंक नहीं है या हमारा अकाउंट ब्लॉक कर दिया गया है, हमारा अकाउंट या हमारा डेबिट कार्ड एक्सपायर हो गया, इसको अपडेट कराना है। तो वहाँ का अगर कोई एम्प्लॉय कहता है कि हाँ ये हमारी तरफ से कॉल की गई है तब तो ठीक है, अदरवाइज़ वो एक फ्रॉड कॉल थी जो आपकी डिटेल सिर्फ चाहती थी और आपके एक अकाउंट से पैसा डिडक्ट कर लेती। दोस्तों, इस तरह की कॉल बहुत आ रही है क्योंकि प्रधान प्रधानमंत्री जी मोदी जी ने सारे अकाउंट से आधार कार्ड ऐड करने के लिए बोल दिया है, तो सारे बैंक अब इसमें लग गए हैं आधार कार्ड को ऐड करने में, जिसका वो फ़ायदा उठा करके आपको कॉल करते हैं कि आपका आधार कार्ड तो ऐड नहीं है, आप कहेंगे हमने तो ऑलरेडी ऐड कराया है, तो फिर तो आपको बैंक जाना पड़ेगा। तो आप यही कहेंगे अगर कुछ यहीं से हो जाता है तो आप कर दीजिए। तो आप सारी डिटेल वो वो तो यही चाहते ही हैं कि आप अपने अकाउंट की डिटेल हमें बताइए, अपने कार्ड की डिटेल बताइए, अपने क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड की पूरी detail, card number, expiry date और सीवीवी नंबर, ओटीपी नंबर आप बताइए, उसी से वो पैसा ट्रांजैक्शन कर लेंगे। तो कतई मत करिएगा दोस्तों। आप लोग, मुझे लगता है कि मेरी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को समझ में आ गई होगी। अब चलते हैं हम Gmail की तरफ। Gmail बहुत ही तेज़ी के साथ पिछले एक डेढ़ दो महीने से हैक किया जा रहा है। वो कैसे हैक किया जा रहा है, इसमें एक मेल आ रही है आपके डॉक फाइल के थ्रू, एक अटैचमेंट के थ्रू, और आपको उस कंटेंट में कुछ ऐसा लिखा जाता है कि आप उसको कॉपी कर लीजिए, ओपन कर लीजिए अटैचमेंट को। जैसे ही आप अटैचमेंट पे क्लिक करके ओपन करेंगे, आपको कुछ परमिशन तुरंत मांगेगा। आप जैसे वो परमिशन आप उसको एक्स देंगे, आपका अकाउंट तुरंत तुरंत वो उनके पूरी डिटेल आपके अकाउंट की उनको उनके पास चली जाएगी, जिसके थ्रू वो आपके अकाउंट को एक्सेस करना शुरू कर देंगे। दोस्तों, ये दोनों चीज़ें से आप सतर्क हो जाइए। एक फ्रॉड कॉल से बैंक की तरफ से जो आ रही है, कहते हैं कि हम बैंक की तरफ से करते हैं ये, और ये जब आप बिल्कुल श्योर हो जाइए कि ये मेल तो हमारा कोई दोस्त किया, हम तो इसको जानने वाले हैं, तभी आप अटैचमेंट पे क्लिक करिए, अदरवाइज मत करिए, नहीं तो आपका Gmail अकाउंट हैक हो जाएगा। मेरे द्वारा दी गई जानकारी दोस्तों अगर आपको सही लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, अपने दोस्तों को बताइए, जानकारी दीजिए, अपने घर में जानकारी दीजिए, किसी के साथ एक गलत ना हो, क्योंकि बैंक से पैसा जाना बहुत ही दुखद होता है। लोग बड़ी मेहनत से सारी चीज़ें कमाते हैं और एक Gmail अकाउंट रहता है जिसमें सारी चीज़ें उनकी personal mail, personal photo, personal detail रहती है। इन दोनों चीज़ों से बचिए दोस्तों और आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक कर, सब्सक्राइब करें। कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करिए वीडियो में। Thanks for watching.